Hello everyone, this is Mayur Maikar. I was an uh, All India ranker, All India rank 18 in the June 2022 attempt. मैं CSCART का ही स्टूडेंट हूँ and this is my honest review of CSCART अपने क्लासेस जो है अपना अबाउट सर टीचिंग कैसे करते वगैरह तो आपको मालूम ही होगा। सो, इस वीडियो में मैंने भी कुछ पॉइंट्स अपने बना के रखे हैं जो मुझे पता है अभी बहुत सारी चीज़ें चल रही तो उसके हिसाब से। तो सबसे पहले तो मैं एक चीज़ तो क्लियर कर दूं, अब आपको तो पता, मैंने बता दिया कि ऑल इंडिया रैंक था 18 वाला, तो मैं एंटायरली, ऑलमोस्ट एंटायरली सिर्फ CSCARTINDIA से पढ़ा। उन्हीं की क्लासेस, मतलब उनके लेक्चर लिए थे, उन्हीं के नोट्स थे, वही जो क्लास में बताते थे, उन्हीं के बूस्टर वगैरह जो भी चीज़ें थे सिर्फ उन्हीं से लिया था और किसी टीचर से नहीं। तो इसका यही मतलब है कि टीचर के एफर्ट्स और आपके खुद के एफर्ट्स से बन सकते हो। मैं आया था और अभी मैं प्रोफेशनल का स्टूडेंट हूँ, मैं अभी तीनों ग्रुप्स देने वाला हूँ। तो उनके लेक्चर्स तो मेरे लिए, मैं अपने हिसाब से बता दूंगा, मुझे बहुत पसंद आए थे लेक्चर, बहुत अच्छे थे। और सबसे अच्छी चीज़ मुझे दिल से लगी थी ना, प्रवीण सर के चार्ट्स थे कि प्रवीण सर के चार्ट जब आप खुद से पढ़ते हो तो हेल्प करते हैं। और प्रवीण सर ऐसा भी नहीं कि सारे ही चार्ट बना के देते, तो आपको उन चार्ट से सीख के खुद के बनाओगे तो ज़्यादा याद रहता है। तो उनके जो चार्ट्स वो बना के देते थे तो मुझे खुद से कैसे बनाना है वो आइडिया बहुत अच्छे से आता था। तो अभी मैं प्रोफेशनल में भी बहुत सारे मतलब अगर चार्ट्स देखेंगे तो उन्हीं के मतलब वो मेथड से काइंड ऑफ बनाता हूँ, क्योंकि उनसे पहले सीखा था और वो मुझे ज़्यादा काम आता है। तो और इस वीडियो में मैं क्लियरली बोल रहा हूँ, मैं यहाँ पे ऐसा नहीं कर रहा कि CSCART के ही लेक्चर लो, प्रमोट वगैरह इनको नहीं करूँगा। मतलब मैं चाहता हूँ कि अच्छे है, अगर आप ऑलरेडी स्टूडेंट हो तो आपको मालूम है कैसे लेक्चर है, आप अगर लेना चाहते हो तो आपको उनके मतलब रिव्यूज वगैरह अच्छे से, जो स्टूडेंट अभी पढ़ रहे हैं उनसे लीजिए, पता चलेगा आपको। तो अब मैं तो ये नहीं बोल सकता हूँ कि CSCART के ऑल इंडिया में बेस्ट फैकल्टीज है, बट ये कह सकता हूँ कि बहुत ग्रेट, एकदम अच्छे से पढ़ाते हैं, क्योंकि मैं सारे फैकल्टीज से तो मैं पढ़ा नहीं हूँ, तो मैं ये क्लेम नहीं कर सकता कि कोई बेस्ट है। अगर कोई खुद को बोल दे कि वही बेस्ट है तो मतलब बच्चे पे डिपेंड करता है, तो आपके ऊपर होगा। तो और मैंने अभी कुछ रिसेंटली चीज़ें सुनी है कि बैड चल रहा है, मतलब ये CSCARTINDIA के लेक्चर्स बहुत ख़राब है, आपने कुछ वीडियोस देखे होंगे वगैरह, तो उसमें भी मैं कुछ बोल देता, वो कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स बोल रहे थे कि बहुत ही मतलब बीच बीच में उनको तीन तीन दिन में ये हो जाते, तबीयत खराब हो जाती, मेडिकल लीव लेते हैं। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा कि ये जो ग्रुप्स है ना इनके अभी भी, तो मैं एग्जीक्यूटिव के ग्रुप में अभी भी ज्वाइन था, तो उसमें हर बार हर डेली के मतलब वो नोटिफिकेशन वगैरह आते रहते कि आज की क्लास है वगैरह, ये सारी चीज़ें। बहुत कम बार ऐसा हुआ है अभी तक के पीरियड में मैंने देखा है कि वो लीव्स लेते हैं मेडिकल की, ये आ गए मुझे तबीयत खराब है तो आज क्लास नहीं ले पाऊंगा। उन उधर वो क्लेम कर रहे हैं कि हर दो तीन दिन में, हर पाँच छः दिन में कर रहा है, ऐसा तो कोई बात नहीं है। दूसरा कि एक सर्टन पर्सन का मैंने वीडियो, मैं ऐसे डायरेक्टली आपको वीडियो बनाने आया है, मैंने देखा था, मैंने सुना, वो कह रहे हैं कि इनके लेक्चर्स इतने खराब है कि कंसेप्ट नहीं क्लियर होते। मैं बोलता हूँ कि एक चीज सुनो, जब मैं पढ़ रहा था तो प्रवीण सर कंपनी लॉ के लेक्चर्स की बात चल रही तो मैं बोलूँ कुछ कंसेप्ट ऐसे थे कि वो जल्दी से दिमाग में ना, एक ही चार्ट को अलग अलग तरीके से पाँच छह बार बना के उन्होंने पूरे दो घंटे पढ़ाया था। तो you can't say कि वो पढ़ाने में मतलब आपको समझने में दिक्कत आएंगी, ऐसा समझने में दिक्कत आने में तो ऐसी कोई प्रॉब्लम मुझे तो नहीं थी। मतलब ऐसा नहीं है कि एक बार मैं लेक्चर देख लिया और समझ गया सब कुछ, शायद एक बार दो बार तीन बार देखना पड़े, शायद खुद से फिर से पढ़ना पड़े, बट ऐसा नहीं होता था कि मतलब कुछ ही समझ नहीं आ रहा जो मैंने रिव्यूज बाहर से भी सुने। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप मतलब देखोगे और आपको कुछ समझेगा नहीं। और एक कोई सर्टन फैकल्टी है जो आप जानते हो, कोई तो भी बोल रहे हो सर, I respect him कि वो एक सीएस है, उन्होंने डिग्री ली है, वो शायद अच्छा पढ़ाते होंगे। मैं ये नहीं बोल सकता कि बुरा पढ़ाते वगैरह, लेकिन जो काम कर रहे हैं I think उनकी क्लेम्स, हर क्लेम उनका एविडेंस बेस्ड नहीं है। वो कोई चीज आके बोलते हैं, किसी स्टूडेंट की चीज लाके देते। The world is run by misinformation. आपको मालूम होना चाहिए कि आप किसी भी चीज पे बस ऐसे ही ट्रस्ट नहीं कर सकते। वो बोल रहे, हाँ वो तो बोल रहे, सारे बच्चे बोल रहे हो तो गलत होगा। अगर एक इंसान झूठ बोल दे, उसके पीछे तीन लोग बैकअप करने आए तो और पांच छह लोग झूठ बोलने की तैयार है। खुद की इनकॉम्पिटेंस को जस्टिफाई करने के लिए लोग बोल सकते हैं कि क्लासेस बैड है। Because मैं कुछ टीचर्स में जानता हूँ कि उनको तो मतलब ऐसे कंसिडर करते हैं उस फील्ड में, उस सब्जेक्ट के लिए वो टीचर से बेहतर तो कोई हो नहीं सकता, उनके लेक्चर्स बहुत महंगे आते हैं, तो मैं जानता हूँ। तो उन टीचर्स के भी तो स्टूडेंट फेल होते हैं, ऐसा थोड़ी ना है कि मतलब टीचर के बेस पे, तो स्टूडेंट के भी बेस पे होता है। तो अगर आप क्लेम कर रहे हो कि इनकी वजह से आप फेल हो जाओगे तो आपकी भी गलती। और एक पॉइंट मैं बोलना चाहूंगा, अगर आपकी पढ़ाई मैनेज नहीं होती है तो यूट्यूब पे वीडियो साथ साथ बनाने की जरूरत नहीं, अपनी पढ़ाई पे फोकस करो। सो, एक चीज है, तो मिस इन्फॉर्मेशन से दूर रहो। अगर आप CSCARTINDIA के ऑलरेडी एक स्टूडेंट हो तो आपका जजमेंट आपके जो लेक्चर्स देखना है आपकी पढ़ाई के बेसिस पे होना चाहिए। क्या आपने उनके प्लान्स को कंप्लीट किया है, उसके हिसाब से पढ़े हो, कंप्लीट नहीं किया लेकिन जितना हो पाए उत तक वहां तक गए हो कि नहीं। क्या डायरेक्टली बस लेक्चर्स देखे नहीं, कुछ नहीं क्लेम कर दिया कि नहीं ये बुरे है। आप डिसाइड करो कि आपको क्या लगता है कि कोई और बोल रहा है बुरे तो हम भी अभी कंसिडर करेंगे हाँ बुरे। देखो जब मैंने स्टार्टिंग में लिया था तो भी मैं ऐसा नहीं कि मैं मतलब लिया और मैं हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाइड था। It took time कि मुझे भी ये समझने में कि प्रॉब्लम हर बार टीचर में नहीं होती है, आपकी अंडरस्टैंडिंग में होती है, तो आपको वहां पे एक्स्ट्रा एफर्ट्स भी लगाने पड़ते हैं। तो I hope मेरा रिव्यू आपको हेल्प किया होगा। और याद रखना, आप अगर स्टूडेंट हो तो आपको ऑलरेडी मालूम है क्लासेस कैसे, वो आपके विश्वास पे। और जो स्टूडेंट CSCART के नहीं और ये रिव्यू देख रहे तो आप उनके रिवीजन लेक्चर्स भी यूट्यूब पे देख सकते हो और उसी के बाद में भरोसा करो। जस्ट because कोई अदर सीएस और बहुत सारी जनता अगर बुरा कह रही है तो हर बार बुरा नहीं होता। You know misinformation spreads very widely. Thank you.